हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में the wheel of fortune 369। और आज की रीडिंग में हम चेकआउट कर रहे हैं आपका नवंबर हॉरोस्कोप, यानी फर्स्ट ऑफ नवंबर से लेकर थर्टीएथ ऑफ नवंबर तक का टाइम पीरियड आपके लिए कैसा रहने वाला है ये आज आप जानोगे। सबसे पहले आपकी ओवरऑल एनर्जीज चेक करी जाएंगी, फिर आपकी रिलेशनशिप, फिर आपकी हेल्थ और फिर आपके करियर को चेक करा जाएगा। साथ ही साथ क्या यूनिवर्सल गाइडेंस है इस मंथ में आपके लिए, वो भी आज हम चेकआउट करने वाले हैं। तो अगर ये रीडिंग्स आपको पसंद आती हैं तो जरूर मेरी रीडिंग्स को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशंस के लिए सबसे पहले बेल आइकन प्रेस करें। और अब आप मेरे मेंबरशिप क्लब के मेंबर भी बन सकते हैं ज्वाइन कर कर, तो ज्वाइन बटन भी एक्टिवेटेड है। पर्सनल रीडिंग्स के लिए या हमारे कोर्सेज में एनरोल करने के लिए मेरा नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहां से आप एनरोल कर सकते हैं। सो चलिए फिर अब इस रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। Hello Cancerians, let us check out कि आपकी ओवरऑल एनर्जीज इस मंथ कैसे रहने वाली हैं। इसके बाद हम आपके रिलेशनशिप, आपके करियर और आपकी हेल्थ को भी चेकआउट करने वाले हैं। So let us check out आपकी ओवरऑल एनर्जीज कैसी हैं। सो, आपके लिए जो सबसे पहले कार्ड निकल कर आ रहा है five of wand, okay, lovers, seven of wands and queen of wands. Okay, wand की एनर्जी काफी ज्यादा स्ट्रांग है, फायर एनर्जी बहुत ज्यादा एक्टिव रहने वाली है। ये टाइम पीरियड आपके लिए थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड हो सकता है क्योंकि आपकी सबसे पहले ही आपकी कंफ्लिक्ट नजर आ रही है। ये कंफ्लिक्ट किसी पर्सन से हो सकती है क्योंकि आपकी उस पर्सन से ओपिनियंस मैच नहीं करेंगी, है ना, या फिर आप किसी पर्सन के साथ रूड हो सकते हो, आप ओपनली कोई चीज आपको नहीं पसंद, आप डायरेक्टली ये चीज कह सकते हो कि नहीं मुझे ये चीज नहीं करनी है, है ना। तो यहाँ पर एक ऐसी एनर्जी यहाँ पर डेवलप हो रही है जहाँ पर थोड़ी कंफ्लिक्ट आपकी किसी व्यक्ति के साथ हो सकती है। ये कोई आपका फैमिली मेंबर, कोई लव्ड वन आपका हो सकता है, ठीक है, जिसके साथ आपकी ये कंफ्लिक्ट होती हुई यहाँ पर मैं देख रही हूँ, क्योंकि इस व्यक्ति से आपकी ओपिनियन मैच नहीं करेगी। हो सकता है आप रिलेशनशिप में ये कंफ्लिक्ट हो, आपके पार्टनर से, आपके हस्बैंड से, आपकी वाइफ से, ठीक है, तो किसी लव्ड वन से आप, आपकी कहीं ना कहीं ये कंफ्लिक्ट होने के चांसेस सबसे पहले मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। चीजें हो सकता है कि आपके फेवर में नहीं जा रही हैं क्योंकि मुझे इस समय आपका फेवरेबल टाइम नजर नहीं आ रहा है और आप काफी ज्यादा गुस्से और फ्रस्ट्रेशन में यहाँ पर नजर आ रहे हो। तो देखो, अगर चीजें आपके फेवर में नहीं जा रही हैं ना, तो आपको भी ये समझने की जरूरत है कि शायद वो चीजें आपके लिए है ही नहीं, है ना, क्योंकि देखो जो होता है वो आपके अच्छे के लिए ही होता है। तो आपको कहीं ना कहीं ये मानकर आगे बढ़ना चाहिए, उस चीज में स्टक नहीं रहना चाहिए कि जो चीज आपके हिसाब से नहीं हो रही है शायद वो आपके लिए अच्छी नहीं है। ओके, सो इस चीज को भी आपको समझकर आगे चलना पड़ेगा। तो चीजें आपके फेवर, आपके एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग नहीं हो रही हैं, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं। किसी तरीके के स्ट्रॉन्ग चेंजेस यहाँ पर आते हुए मैं देख रही हूँ। इस समय आपको कहीं ना कहीं किसी का भी सपोर्ट नहीं मिल रहा है, यानी आपके फैमिली का, नियर डियर वंस का, आपके कलीग्स का, किसी का भी सपोर्ट यहाँ पर जैसे आपको नहीं मिल रहा है। आपको अपनी इंडिविजुअलिटी को जैसे खुद प्रूव करना पड़ रहा है। या ऐसा भी हो सकता है कि आपको किसी का रियल फेस दिख रहा है, यानी किसी व्यक्ति पर आप बहुत ज्यादा ट्रस्ट करते थे और उस पर्सन का रियल फेस, रियलिटी आपको देखने को मिल सकती है।
इस मंथ में, ठीक है। आपको समझ में आ सकता है कि ये पर्सन जिसको मैं अपना वेल विशर समझ रहा था, रियलिटी में वो मेरा वेल विशर है ही नहीं। रियलिटी में उस पर्सन के मेरे लिए बहुत ही नेगेटिव थॉट्स हैं, ठीक है। तो ऐसे किसी व्यक्ति के लिए आपको एक कोई रियलिटी भी फेस करने को मिल सकती है इस टाइम पीरियड में, जो कि आपको बहुत ज्यादा डिसहार्टेंड भी कर सकती है। बट क्वीन ऑफ वैंड की एनर्जी ये बता रही है कि आप अपने इस फायर को, अपने इस पैशन को, अपने स्पार्क को, अपने जितना ज्यादा अपने करियर पर, अपने लाइक uh, अपने फाइनेंसेस पर, जितना ज्यादा अपनी जॉब पर, अपने बिजनेस पर लगाओगे ना, उतना आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपके अंदर इतना ज्यादा फायर की एनर्जी है, आप देख रहे हो कि तीन तीन कार्ड फायर की एनर्जी के आए हैं, तो अगर वाकई में इतनी फायर है आपके अंदर, इतना एंथुजियाज्म है आपके अंदर, तो उसको एक पॉजिटिव जगह पर यूज करो, ठीक है। उसको नेगेटिव जगह पर यूज आपने नहीं करना है। इस फायर को आपने एक पॉजिटिव जगह पर यूज करना है। अपनी एक्साइटमेंट को, अपने अपने गुस्से को, अपनी फ्रस्ट्रेशन को अपने काम पर काम पर फोकस कर कर निकालो, ठीक है। अपने आ, अपने जिम में जाओ, जिम में ज्यादा से ज्यादा एक्सरसाइज करो, कुछ बेनिफिट तो होगा, है ना। गुस्सा आ रहा है किसी से, नाराज हो, अपने काम पर फोकस करने लग जाओ, कुछ तो बेनिफिट होगा आपको। तो अपनी इस फायर को एक सही तरीके से यूटिलाइज करो, क्योंकि अगर इस फायर को आप गलत तरीके से यूटिलाइज करोगे ना, तो ये आपको नेगेटिविटी देगी। लेकिन वहीं पर अगर आप इस फायर को एक पॉजिटिव तरीके से यूटिलाइज करते हो तो ये आपको पॉजिटिविटी दे सकती है। आप काफी ज्यादा फ्यूचर को लेकर भी कंसर्न रह सकते हो इस टाइम पीरियड में। चलिए आपके रिलेशनशिप की एनर्जीज को देखते हैं। लवर्स की एनर्जी मुझे ये भी बता रही है कि ये टाइम पीरियड में आप अपने सोलमेट, अपने पार्टनर, अपने twinflame से मिलने के चांसेस भी आपके बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप मैरिज प्रपोजल्स भी सीक कर रहे हो तो वो भी आते हुए नजर आ रहे हैं, और आपके सोलमेट twinflame के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। इट्स डिपेंड कि आपकी एज क्या है, आप राइट uh, आपकी अगर एज है, आपके डिवाइन टाइमिंग आ चुकी है, तो बिल्कुल यहाँ पर स्ट्रॉन्ग चांसेस उस चीज़ के भी बढ़ेंगे। आपके रिलेशनशिप को देखा जाए तो यहाँ पर है किंग ऑफ कप की एनर्जी, और सेकंड यहाँ पर निकल कर आ रहा है पेज ऑफ वैंड की एनर्जी, सेकंड यहाँ पर है ace of pentacle, six of pentacle. कोई आपको प्रपोज करता हुआ यहाँ पर मुझे दिख रहा है, ठीक है। समवन इज प्रपोजिंग यू, कोई आपको अपने दिल की फीलिंग्स कहता हुआ यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है। Maybe there is someone, कोई आपका जो जिसका crush आपके ऊपर है, जिसकी लाइकनेस आपके लिए है, ठीक है। ऐसा कोई व्यक्ति हो सकता है कि आपको आ, आपको जो छुप छुप के ये पर्सन आपको देखता है, ये अपनी फीलिंग्स आपके सामने जैसे कन्फेस कर सकता है। तो समवन इज प्रपोजिंग यू, किसी तरीके का लव ऑफर आपकी तरफ आते हुए देख रहे हैं मैं। और साथ ही साथ यहाँ पर ऐसी एनर्जी भी नजर आ रही है कि अगर आप किसी ब्रेकअप से हैंडल कर रहे हो, किसी ब्रेकअप को हैंडल कर रहे हो, सेपरेटेड हो अपने पार्टनर से, तो ये भी स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि आपका पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ रहा है, ठीक है, अपनी फीलिंग्स आपसे कन्फेस करने।
ठीक है, तो ये दोनों ही चांसेस यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ। लेकिन आप इतना ज्यादा आपने अपना लव रिलेशनशिप में इतना ज्यादा आपने इन्वॉल्व हो गए हो ना कि आप अपने बाकी सेक्टर्स को भूल गए हो, अपनी हेल्थ पर, अपने करियर पर, अपने फाइनेंसेस पर आप ध्यान नहीं दे पा रहे हो। तो अब जरूरत है, यूनिवर्स आपको कह रहा है कि बैलेंस बिठाओ, ठीक है, क्योंकि ये आपका थोड़ा नवंबर का टाइम पीरियड मुझे ऐसे दिख रहा है जहां पर आप पूरा दिन सोचते रह जाओगे लेकिन कुछ कर नहीं पाओगे, कोई एक्शन नजर नहीं आ रहे हैं मुझे आपके, ठीक है। आप पूरा दिन एक ही ख्याल में आप बिता दोगे, बेफिजूल के ख्यालों में आप पूरा दिन हो सकता है कि बिता दो या पूरा महीना आप बिता दो। तो आपको कहीं ना कहीं बेफिजूल के ख्यालों से अपने आप को बचाना चाहिए, अपने टाइम को वेस्ट होने से आपको बचाना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये टाइम को वेस्ट कर दिया ना तो आप थोड़ा रिग्रेट करोगे बाद में। ओके, सो इस टाइम को जो, जो आपका फायर का टाइम पीरियड है ना, इस टाइम को आपको यूटिलाइज करना है इन, इन नाइस प्लेसेस, यानी किसी ऐसी जगह पर इस टाइम को यूटिलाइज करो जहां से आपको बेनिफिट मिले, ठीक है। तो ज्यादा ओवर थिंकिंग और बेफिजूल के ख्यालों से, ओवर थिंकिंग से आपको बचने की जरूरत है। रिलेशनशिप ठीक है, लेकिन रिलेशनशिप में भी एक बैलेंस लेकर आने की आपको जरूरत यहाँ पर दिख रही है। आप बहुत ज्यादा रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हो, आप पूरा ध्यान, आप पूरा फोकस ही आपका रिलेशनशिप है, ठीक है, which is I think wrong. आपको बाकी सेक्टर्स पर भी फोकस करने की जरूरत है, अपने हेल्थ पर, अपने करियर पर ध्यान देने की जरूरत है। Got it? चलो आपके करियर को भी देख लेते हैं क्या एनर्जीज निकल कर आ रही हैं। करियर में यहाँ पर है hermit, okay sorry, hermit, queen of wands, five of cup and यहाँ पर है knight of wand. Okay great. अगर आप कोई हाउस वाइफ हो, ठीक है, तो मैं देख रही हूँ कि आप घर और बाहर बहुत अच्छे से चीजों को हैंडल कर रहे हो, ठीक है, अपने गोल्स को बहुत अच्छे से अचीव करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हो। आपने अपनी इंडिविजुअलिटी ना खुद क्रिएट करी है, यानी आप किसी पर भी डिपेंडेंट नजर नहीं आ रहे हो अपने करियर के मैटर में। आप अपनी विशेस को खुद पूरे कर सकते हो, अपनी आ, अपनी चीजों को आप खुद खुद पूरा कर सकते हो। मैं देख रही हूँ कि आप अंदर से बहुत फुलफिल्ड हो अपने करियर के मामले में, यानी आपको लगता है कि यस, आपने जो अचीव करना था आपने अचीव करा है, आपने अपनी इंडिविजुअलिटी खुद बनाई है। आपके करियर की एनर्जीज ऐसी हैं जहां पर आप बहुत हार्ड वर्किंग हो, आप रात के दो दो तीन तीन बजे तक आप काम करते हुए मुझे यहाँ पर दिख रहे हो, ठीक है, यानी आप काफी लेट नाइट काम करते हो and you just have proved yourself, और आप इस चीज से बहुत खुश हो कि आपने खुद को प्रूव करा है। और अगर नहीं हो आप इस स्टेज पर ना, तो मुझे दिख रहा है कि आप अपने आप को प्रूव कर रहे हो, यानी करियर पे भी कहीं ना कहीं अगर आपको अभी तक टाइम नहीं मिल रहा था अपने करियर पर फोकस करने का, तो यस, ये नवंबर के टाइम पीरियड में अब आप अपने करियर पर भी फोकस कर रहे हो। आप लेट नाइट तक काम कर रहे हो, सुबह जल्दी उठकर काम कर रहे हो, लेकिन आपके माइंड में जैसे कुछ है, कोई आपने गोल, कोई टारगेट आपने जैसे रख लिया है कि जिसको आपको अचीव करके रहना है, और आप उस चीज की तरफ बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हो।
आपकी फैमिली की तरफ से भी काफी सपोर्ट मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। मे बी आपकी फैमिली आपके हार्डवर्क को देख रही है और वो भी आपको सपोर्ट कर रही है। जो फैमिली अभी तक आपको सपोर्ट नहीं कर रही थी, जो फैमिली अभी तक ये सोच रही थी कि आप क्यों ये सब कुछ कर रहे हो, इससे कोई फायदा नहीं होने वाला है, वही फैमिली आज आपको सपोर्ट भी करती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। आपके हार्डवर्क जैसे लोगों को दिख रहा है और लोग उस हार्डवर्क को अप्रिशिएट कर रहे हैं। हर्मिट की एनर्जी ये भी बता रही है कि हो सकता है आप किसी हिली प्लेसेस पर जाने की प्लानिंग कर रहे हो, कुछ ऐसा ट्रैवलिंग मुझे यहाँ पर नजर आ रही है, और वो भी किसी हिली प्लेसेस पर, किसी ठंडी जगह पर, किसी विंटर प्लेस पर जैसे आप जाने के बारे में सोच रहे हो या ट्रैवलिंग के प्लान्स बना रहे हो, ठीक है। लेकिन मुझे वो प्लान सक्सेसफुल होता हुआ भी नहीं दिख रहा है। बी ट्रू तो मुझे नहीं दिख रहा है कि वो प्लान आप सक्सेसफुल बना रहे हो। आप प्लान तो कर रहे हो लेकिन आप उसके लिए एक्शन नहीं ले रहे हो। चलिए कुछ हेल्थ इश्यूज भी देख लेते हैं आपकी, ठीक है। प्लीज डिवाइन बताएं क्या हेल्थ इश्यूज हैं यहाँ पर कैंसेरियंस के लिए। कैंसेरियंस आपके लिए है सिक्स ऑफ कप की एनर्जी है, okay, ace of pentacles, tower with eight of cups. आप अपने किड्स का, अगर आपके किड्स हैं, बच्चे हैं, ठीक है, तो आप उनका बहुत ज्यादा ध्यान रख रहे हो इस टाइम पीरियड में, या आप उनकी हेल्थ को लेकर बहुत ज्यादा कंसर्न रहने लगे हो, उनकी डाइट को लेकर, उनकी हेल्थ को लेकर। लुक एट है ना, आप उनकी डाइट, उनकी हेल्थ को लेकर बहुत ज्यादा कंसर्न यहाँ पर दिख रहे हो, ठीक है, बहुत फिक्रमंद दिख रहे हो। अपनी फैमिली की हेल्थ को लेकर आप बहुत ज्यादा फिक्रमंद रख रहे हो। डाइट फूड खाना, घर का खाना खाना, बाहर के खाने को अवॉइड करना, ये सब चीजें आप नवंबर के मंथ में करते हुए आ रहे हो। ये शायद इसलिए हुआ है क्योंकि आपको कोई ना कोई शॉकिंग न्यूज में भी अपने रिलेटिव से कुछ ऐसी मिली है कि इसके घर में ऐसा हो गया, उसके घर में वैसा हो गया। शायद आपने इस वजह से अपनी हेल्थ पर और अपनी फैमिली के हेल्थ पर बहुत ज्यादा ध्यान देना शुरू कर दिया है। जिसे कहते हैं ना कि जब जागो तब सवेरा, तो अब आप जाग चुके हो अपनी हेल्थ के मामले में, ठीक है, और आप अपनी हेल्थ पर, अपनी डाइट पर बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हो, अपनी एक्सरसाइज पर बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हो, मॉर्निंग वॉक पर जा रहे हो, ठीक है। और यस, आपको समझ में आ चुका है कि आपको हेल्थ को भी प्योर प्रायोरिटी देनी है इस मंथ में, ठीक है। तो आप अपनी ग्रोथ पर भी, अपनी हेल्थ पर भी बहुत ज्यादा फोकस देते हुए यहाँ पर दिख रहे हो। चलिए कुछ आपके गाइडेंस देख लेते हैं कैंसेरियंस। प्लीज डिवाइन गाइडेंस, ओप्स, चलिए ये कार्ड लेते हैं। Balance, balance spirituality and practicality, यानी इस समय आप अब बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल होते हुए नजर आ रहे हो। डिवाइन आपको यही कह रहा है कि आप वैसे बहुत इमोशनल हो, दिल से सोचते हो, लेकिन ये समय आपका ऐसा है जहां पर आपको लॉजिकल और प्रैक्टिकल होकर आगे बढ़ने की जरूरत है, अपनी लाइफ में एक बैलेंस लेकर आने की जरूरत है। जब तक आप ये बैलेंस अपनी लाइफ में नहीं लेकर आएंगे तब तक चीजें सही नहीं हो पाएंगी। तो इसलिए अपनी लाइफ में बैलेंस लेकर आओ। किस चीज को कितनी प्रायोरिटी, किस चीज को कितनी इंपॉर्टेंस देनी है ना, ये चीज आपको समझनी होगी। ओके, तो ये मंथ आपको यही समझा कर जाने वाला है कि कैसे आप बैलेंस लेकर आओगे अपनी लाइफ में। तो क्रिएट दैट बैलेंस, वो बैलेंस क्रिएट करो अपनी जिंदगी में। ओके, चलिए, तो this is the energy for Cancerians. जरूर लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करें। This is all for today. Thank you, bye bye and take care.